नमस्कार दोस्तों, PSSM BLESSINGS परिवार से मैं मिशा गुप्ता, पुस्तक Rukmani Aur Kaalchakra Ka Pher के ऑडियो बावन में आपका स्वागत करती हूँ। सुजाता अभिषेक का घर छोड़कर महिला निवास में वापस आती है, जहाँ उसकी भेंट सुमति से होती है। आइए अब सुजाता द्वारा आगे की कहानी सुनते हैं। सुमति ने मुझे देखते ही कठोर स्वर में कहा कि माता मेरी प्रतीक्षा कर रही हैं। मैं तुरंत उस ओर मुड़ी। मुझे राहत मिली कि हमारी दयालु माता पहले से ही मेरी प्रतीक्षा कर रही थीं। वह जानती थीं कि मेरे हृदय में क्या है और वह मुझे मेनका को अपनाने में विफल होने के लिए, उसे अस्वीकार करने के लिए दोष नहीं देंगी। मैं अपने जीवन में वापस आ जाऊंगी जैसा कि पहले था। महिला निवास में रहूंगी और मुझे फिर कभी बाहर नहीं जाना पड़ेगा। जैसे ही मैं मंदिर के पास पहुंची, मेरे कदम अपने आप धीमे हो गए। मैंने देखा कि माता मंदिर के बाहर अकेली खड़ी हैं। उनकी पीठ मेरी ओर है। किसी चीज ने मेरी उत्सुकता को भंग कर दिया और मेरे पैर ऐसा प्रतीत हुआ कि उनकी अपनी इच्छा थी। वह एक सतर्क रहने की चाल में धीमे हो गए। दूर से भी मैं माता से निकलने वाली प्रबल ऊर्जा को अनुभव कर सकती थी। धीरे धीरे मैं उनके निकट आती गई और फिर ऊर्जा इतनी तीव्र हो गई कि मैं और निकट नहीं आ सकी। ये ऐसा था जैसे एक बल क्षेत्र ने उन्हें घेर लिया हो जो मेरी दृष्टिकोण को रोक रहा हो। इसलिए मैं लगभग एक दर्जन कदम दूर खड़ी हो गई। वह तूफान की आंख की तरह स्थिर और मौन रही। मैंने उन भावनाओं को दूर रखा जो एक बड़े तूफान के झोंके के साथ मेरे भीतर घूमने लगी थीं। यह वह दृश्य नहीं था जिसकी मैंने कल्पना की थी। मेरे सामने वह शांत उपस्थिति नहीं थी जिसे मैं अच्छी तरह से जानती थी, परंतु एक और अपरिचित शक्ति अलग और अपुष्ट थी। मेरा देह कांपने लगा। पीछे हटने के लिए बहुत देर हो चुकी थी और फिर मैं भी आगे नहीं बढ़ सकी। मैंने बोलने के लिए अपना मुंह खोला, परंतु शब्द मेरे गले में ही अटक गए। मेरे सारे बचाव जो मैं उनसे कहने वाली थी, सब बेकार हो गए। मैं अपनी उपस्थिति की घोषणा भी नहीं कर सकी, इसलिए बस हाथ जोड़कर और सिर झुकाए खड़ी रही।
उनके मुझे स्वीकार करने की प्रतीक्षा कर रही थी। क्षण बीते। फिर मैंने नेत्र उठाकर देखा कि वे धीरे धीरे मुड़ रही हैं। मैंने उनके चेहरे पर जो देखा, वह मैंने पहले कभी अनुभव नहीं किया था। उनके नेत्रों में जैसे इंद्रदेव के वज्रपात चमक उठे। मुझे अंदर तक भेदते हुए मेरी रीढ़ की हड्डी में प्रचंड गर्मी भेज रहे थे। मैं ऊर्जा को रोक नहीं सकी और मुझसे एक गहरी चीख निकली। मुझे लगा कि मेरे पैर नीचे गिर रहे हैं और सांस लेने में कठिनाई हो रही थी। उनकी तेज आवाज़ मेरे ऊपर और नीचे, पीछे और सामने से आ रही थी। मैंने इसे हर ओर से सुना। क्या तुम्हें दया नहीं आती सुजाता? तुम उसे पहले भी दो बार अस्वीकार कर चुकी हो। क्या तुम उसे फिर से अस्वीकार करोगी? इसे जाने देने का समय आ गया है। फिर मेरे पास आकर और झुककर उन्होंने मेरे सीने पर थपथपाया। वह एक कोमल स्पर्श था, परंतु ऐसा लगा जैसे मुझ पर एक बड़ा शिलाखंड गिर गया हो। मैं वज़न और दर्द को सहन नहीं कर सकी, क्योंकि मेरी छाती में हवा नहीं थी। ऐसा लगा कि मैं मर रही हूँ। आंसुओं के एक पर्दे से बाहर झांकते हुए मैंने अस्पष्ट रूप से उनके कोमल परिचित चेहरे की वापसी देखी और मैंने बस माता पुकारा क्योंकि मुझे लगा कि मैं स्वयं को अंधेरे में डूबा हुआ अनुभव कर रही हूँ। जब अंधेरा छटा, मैंने चित्र देखे। एक वन माँ की आकृति, एक पुत्री के साथ प्रेम भरा रिश्ता, पुत्री को डांटती हुई माँ, एक दर्दनाक दरार और फिर एक नाव युवती को दूर अकेले एक अनभिज्ञ दुनिया में ले जाती हुई। उसकी चोट और माँ के प्रति क्रोध को कोई अभिव्यक्ति नहीं मिली। ऐसी अपूरणीय दरार का कारण क्या था? अन्य छवियाँ मेरे परे गईं। मैं समय के साथ घूम रही थी। सदियों के तेज़ी से बढ़ते समुद्र पर एक बेड़े पर ले जाई जा रही थी। फिर मैंने देखा कि एक महिला अपनी बहन पर क्रोध भरे शब्दों से हमला कर रही थी। बहन के चेहरे पर दर्द था और एक अलगाव जो पूर्ववत नहीं किया जा सकता था।
एक अज्ञात मूल के बीज फलने लगे थे और मैं चोट, क्रोध और द्वेष के चक्र में फंस गई थी। धीरे धीरे मैं होश में आई और स्वयं को मंदिर के बाहर ज़मीन पर पड़ा पाया। बैठने की स्थिति में उठकर मैंने चारों ओर देखा। माता जा चुकी थी, परंतु अंजलि मेरे पास बैठी थी, मेरे जागने का प्रतीक्षा कर रही थी। क्या हुआ अंजलि? मैंने कर्कश स्वर में पूछा, सोचते हुए कि क्या मैंने पूरे अनुभव का सपना देखा था। माता ने तुम्हें एक पुराने संस्कार से मुक्त कर दिया है सुजाता। मैं कब से सो रही हूँ? एक घंटे से। माता ने मुझे तुम्हारी निगरानी के लिए भेजा है। तो मैंने इसका सपना नहीं देखा था। माता यहाँ थी। उन्होंने हाँ में सिर हिलाया। वह मुझसे नाराज़ हैं। मैंने उन्हें निराश किया है। मैं उदास होकर बुदबुदाई। इस विचार से ही मुझे पीड़ा हुई। अंजलि मुस्कुराई। बिल्कुल भी नहीं। माता नाराज़ कैसे हो सकती हैं? मैंने तुरंत कोई प्रतिक्रिया नहीं दी। फिर मैंने दुख के साथ कहा, पता नहीं क्यों, परंतु मैंने अपने भाई की पत्नी मेनका को पहली बार देखते ही इस गुस्से को अनुभव किया। अभिषेक उससे प्रेम करता है, परंतु हर बार जब मैं उसे उसकी देखभाल करते देखती हूँ तो मैं उसे और अधिक नापसंद करती हूँ। मुझे याद नहीं कि मुझे कभी किसी के लिए इस तरह की तीखी प्रतिक्रिया हुई हो। यह मेरे जैसा नहीं है अंजलि। वह हँसी। मेरे पास तुम्हें बताने के लिए दो कहानियाँ हैं, जो माता द्वारा बताई गई हैं, जो चीज़ों को समझने में सहायता कर सकती हैं। पहली कहानी बहुत पहले हुई थी। सुदूर अतीत में एक वन समुदाय था जिसकी अध्यक्षता एक महिला करती थी, जिसकी दो बेटियाँ और तीन छोटे बेटे थे। प्रेमा नाम की सबसे बड़ी पुत्री माँ के बूढ़े होने पर कबीले का नेतृत्व करने वाली थी। परंतु एक दिन जब वह 18 वर्ष की थी तो उसको एक नागा राजकुमार से प्रेम हो गया। वह गायब हो गई और फिर कभी नहीं दिखी। छोटी पुत्री सुंदरी कबीले की मुखिया बनने के लिए कतार में अगली थी। उसकी माँ को उससे बहुत उम्मीदें थीं, परंतु सुंदरी नेतृत्व की स्थिति नहीं चाहती थी। वह मानती थी कि यह उसकी बहन का अधिकार है और उन्होंने प्रेमा की खोज तब तक जारी रखनी चाहिए जब तक वे उसे ढूंढ न लेते।
परंतु जब उसकी माँ ने वह खोज छोड़ दी तो उसकी माँ के प्रति क्रोध का पहला बीज सुंदरी के हृदय में जड़ पकड़ गया। एक दिन कबीले ने वन छोड़ दिया और सरस्वती नदी के किनारे एक बस्ती में चले गए। वहाँ युवा सुंदरी को एक ब्राह्मण से प्रेम हो गया, जिसने ब्रह्मचर्य का व्रत लिया था। अपनी माँ के बहुत निराश होने के बावजूद सुंदरी ने इस युवा ब्राह्मण का लगातार पीछा किया। सभी तरह के औचित्य को त्याग दिया। इस बात की भी चिंता नहीं की कि कबीले के सर्वोत्तम हित में क्या है। माँ एक स्वाभिमानी महिला थी, जिनमें कर्तव्य की गहरी भावना थी। इसलिए जब उस बस्ती के ऋषियों ने इस ब्राह्मण से सुंदरी को दूर भेजने का निर्णय किया तो माँ ने कोई विरोध नहीं किया। सुंदरी ने स्वयं को परित्यक्त अनुभव किया और अपनी माँ को उसकी रक्षा ना करने और उसे निर्वासित करने की अनुमति देने के लिए दोषी ठहराया। उसने उन्हें कभी क्षमा नहीं किया, उन्हें फिर कभी नहीं देखा। गहरी नाराज़गी को सहन किया और अपने मूल क्रोध को बढ़ा लिया। माँ, जो देवी की भक्त थीं, इन दोनों बेटियों के खोने से कभी उभर नहीं पाई और सुंदरी की सहायता न करने के लिए बहुत दोषी अनुभव किया। उसने देवी से प्रार्थना की कि एक दिन वह उसकी भरपाई कर पाए और सुंदरी को वह प्रेम वापस दे सके जो वह उसे नहीं दिखा पाई। उसने प्रार्थना की कि एक दिन वह अपनी बेटियों के साथ फिर से मिल जाए और वह उनकी आवश्यकताओं के ऊपर कबीले को कर्तव्य देने के लिए क्षमा मांगे। कई जन्मों के बाद इस माँ ने पुनर्जन्म लिया, सुंदरी की छोटी बहन के रूप में। यह उसके प्रति बहुत समर्पित थी और कई तरह से उसकी सेवा करती थी, परंतु उसकी प्रत्येक भेंट को अस्वीकार कर दिया जाता। पुराने चक्र को दोहराते हुए पुनर्जन्म में सुंदरी ने उसका तिरस्कार किया और उसे कभी अपने हृदय में नहीं आने दिया। एक बार फिर वे अलग हो गए, परंतु इस माँ की आत्मा ने हार नहीं मानी। उनका पुनर्जन्म हुआ और उसने अभिषेक से विवाह किया। वह अभी भी अपनी बहुत पहले की पुत्री के साथ शांति बनाने का प्रयास कर रही है, जिसे अब सुजाता के नाम से जाना जाता है। सुजाता, तुम कितनी जल्दी व्यवहार के एक पुराने ठर्रे में गिर गईं। अपनी भाभी को अस्वीकार कर दिया। वह आज कौन है उस पर आधारित होकर नहीं, बल्कि वह पहले कौन थी उस पर।
माता चाहती हैं कि तुम उस चक्र को तोड़ो। जब तक हम व्यवहार और सोच के पुराने चक्रों को नहीं तोड़ते, तब तक हम स्वयं को संसार यानी मृत्यु और जन्म के चक्र से मुक्त नहीं होते। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। अगली कड़ी में सुजाता के एक और पूर्व जन्म की कहानी सुनेंगे। तब तक के लिए आप सबका धन्यवाद।